जय गुरु जी संगत जी। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरु जी सदा सहाय। गुरु जी द्वारा बनाए गए बहुत सुंदर से परिवार Guruji today blessings में मैं Sanjeev Narang आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को शेयर करें और सब्सक्राइब करें और साथ में लगे हुए बेल आइकॉन के बटन को प्रेस करके ऑल पर क्लिक कर दें ताकि डेली अपलोड होने वाले महाराज के सत्संग और ब्लेसिंग संगत जी आप तक पहुंच सके। संगत जी, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारा व्हाट्सएप नंबर दिया गया है, आप अपना सत्संग ऑडियो या वीडियो किसी भी फॉर्मेट में रिकॉर्ड करके हमें भेज सकते हैं। दो बातों का विशेष ख्याल रखें, आवाज बहुत क्लियर होनी चाहिए और दूसरी बात कि उसमें जरूर मेंशन करें कि आप यह satsang Sanjeev Narang uncle के चैनल के लिए भेज रहे हैं। जय गुरु जी। संगत जी, आज की सत्संग की बात करूं तो आज का सत्संग इतना ब्लेस सत्संग है, उसमें आपको ना एक, जिसे मैं उपाय भी कह सकता हूँ, आपको सुनने को मिलेगा कि महाराज तक हमारी अरदास बहुत जल्दी कैसे पहुंचती है। बहुत ब्लेस सत्संग है और ये सत्संग हमारे साथ शेयर किया है लखनऊ से ममता तिवारी आंटी जी ने, और उससे भी बड़ी सेवा इस सत्संग को हमारे पास भेजने की की है लखनऊ से अनन्या श्री आंटी जी ने। मैं ममता आंटी और अनन्या श्री आंटी जी का दिल से शुक्राना करता हूँ कि उन्होंने गुरु जी से आज्ञा लेकर गुरु जी के इस प्यारे से चैनल पर अपना सत्संग शेयर किया। चलिए सत्संग स्टार्ट करते हैं। जय गुरु जी।
जय गुरुजी, शुक्राना गुरुजी, शुक्राना आपका हर पल का शुक्राना, आपका अनंतम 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 शुक्राना मेरे मालिक। आपने जो दिया उसका भी शुक्राना और जो नहीं दिया उसका भी शुक्राना। मैं ममता लखनऊ से, अनन्या मैम आपका भी शुक्राना और नारंग अंकल आपका भी शुक्राना, जो आपके चैनल पे मेरा ये सत्संग अपलोड होगा उसके लिए भी शुक्राना। तो ये मेरा शुक्राना सत्संग है और गुरुजी ने इतना कुछ दिया है, इतना कुछ दिया है कि जितना भी उनकी बड़ाई की जाए, जितनी भी उनकी रहमतों का बारे में बताया जाए उतना ही कम है, क्योंकि हर बार मेरे गुरुजी महाराज कुछ ना कुछ मुझे नया दे देते हैं, कुछ ना कुछ नया मेरे साथ करते हैं, कुछ ना कुछ ऐसा चीज़ें करते हैं कि, और ऐसी चीज़ें करते हैं ना जो मैंने कभी इनसे मांगी भी नहीं होती है, कभी नहीं मांगी होती है, वो चीज़ें भी कभी-कभी कर देते हैं। तो ये मेरा शुक्राना सत्संग ये है कि अभी 2-3 दिन पहले की बात है, तो मैं ऐसी मन में सोच रही थी कि गुरुजी अब आपकी फ्रेगनेंस मुझे नहीं आती है, पता नहीं क्यों, और अब आप मुझे सपने में दर्शन भी नहीं देते हैं, ड्रीम दर्शन भी नहीं देते हैं, जो कि गुरुजी ने मुझे पहले कई बार दिया हुआ है। तो मैं ऐसे ही सोच रही थी और कल से मुझे इतनी अच्छी फ्रेगनेंस आ रही है, इतनी अच्छी फ्रेगनेंस आ रही है कल से मेरे को। और आज तो हल्की है, हो गई है, बट कल बहुत ज़्यादा थी, पूरा दिन थी और बहुत ज़्यादा थी। तो मेरे मन की बात को सुनने के लिए शुक्राना गुरुजी, शुक्राना आपका हर पल का शुक्राना। और दूसरा ये है कि जब मैं गुरुजी से फर्स्ट टाइम जुड़ी थी और जब मैंने गुरुजी के सामने फर्स्ट टाइम दिया जलाया था, फर्स्ट टाइम जोत जलाई थी गुरुजी के सामने, तो उस वक्त मुझे एक्चुअली पता नहीं था कि क्या करना है, कैसे करना है, क्योंकि जैसे नॉर्मली मैं सब सारे भगवान के आगे जोत जलाती हूँ, वैसे मैंने गुरुजी के आगे जोत जलाई, कड़ा प्रसाद रखा, जल प्रसाद रखा, तो मैं ऐसे ही बैठ गई। तो मेरे मन से ना पता है इतना तेज आवाज़ आया कि सर पे दुपट्टा रख, सर पे दुपट्टा रख, दो बार ये आवाज़ आई। और वो था मन मेरा ही, मन मेरा ही था, मेरे मन से ही आवाज़ आ रही थी, बट वो, और वो आवाज़ भी मेरी थी। बार बार मेरा मन कह रहा था कि दुपट्टा रख, दुपट्टा रख, बट अब समझ में आया कि वो गुरुजी मेरे को मैसेज कर रहे थे टेलीपैथी से कि दुपट्टा रख सर पे। तो सच में वो मैंने फील किया, मेरे जो रोंगटे थे वो खड़े हो गए थे उस टाइम कि वो मन से जो आवाज़ आई थी। तो फिर मैंने सर पे दुपट्टा डाल के अपना बैठी शाम के टाइम पूजा, वही पूजा करने के टाइम। तो जब गुरुजी के आगे जोत जलाई, फिर मैं गई, जब मेरे मन से ये आवाज़ आई तो मैं गई और मैंने दुपट्टा लिया अपना और सर पे ओढ़ा। तो उसके लिए शुक्राना गुरुजी कि आपने मेरा मार्गदर्शन किया कि जब भी मंदिर पे बैठो तो सर ढक के बैठो, तो थैंक यू, थैंक यू. और इसके लिए अनन्या मैम आपका भी शुक्राना, क्योंकि ये चीज़ आपने भी मुझे बताई थी, पहले गुरुजी ने बताया था, बट मैंने उसी दिन होड़ा। उसके बाद फिर मैंने कभी भी पूजा में बैठती थी तो मैं सर पे दुपट्टा रख के नहीं बैठती थी। बट जब आपने उस दिन मेरे को थोड़े दिन पहले एक गुरबानी भेजी थी और बोला था कि सर ढक के जोत जला के इस गुरबानी को सुनना, तो तब से मैं रोज़ वो काम करती हूँ। और गुरुजी के आगे भी जब जोत जलाती हूँ तब भी माथा ढकती हूँ, अपना सर ढकती हूँ, और जब अपनी नॉर्मल पूजा जो करती हूँ मैं वो तब भी मैं सर ढकती हूँ। तो उसके लिए शुक्राना अनन्या मैम आपका भी और गुरुजी आपका भी। और जब मैं शुरू में गुरुजी से जुड़ी तो मेरे घर में पेट है, ज़्यादातर लोगों को पता है कि मेरे घर में पेट है। तो जब पेट जिस घर में रहते हैं उस घर में आपको पता है ना किस टाइप का स्मेल आता है, तो मेरे घर में आता था उस वक्त। बट जब मैं गुरुजी से जुड़ी और गुरुजी का मैंने नाम जपना शुरू किया, गुरुजी का आ, वो सुनना शुरू किया। अचानक से वो जो स्मेल, गंदी वाली स्मेल आती थी ना, वो बिल्कुल चली गई, बिल्कुल चली गई और इतनी अच्छी खुशबू आने लगी, इतनी अच्छी खुशबू आने लगी कि पूरे घर में वो खुशबू, पूरे घर में, मैं कहीं भी बैठूं, मैं बाहर जहाँ कार खड़ी होती थी बरामदे में, मैं वहाँ खड़ी हूँ तो मैं गेट के बाहर जाऊँ तो अभी भी, अभी भी मैं जब ये सत्संग शेयर कर रही हूँ तो अभी भी आ रही है वो, वो ही, वही फ्रेगनेंस है। तो मैं एक दिन अपने हस्बैंड से पूछी कि तुमको कुछ आ रहा है, खुशबू लग रहा है तुम्हें? तो वो बोले नहीं मेरे को तो नहीं लग रहा है। तो वो बोले कि तुमको तो साइनस है, तुमको तो इतना तेज़ जुकाम रहता है, तुमको तो किसी चीज़ की, और ये बात सच है कि मुझे किसी भी चीज़ की सुगंध हो या दुर्गंध हो नहीं मतलब स्मेल होती है। कुछ भी खाना जल भी जाए ना तो मुझे स्मेल नहीं आता है, किसी भी तरह का कोई स्मेल नहीं आता है। बट ये गुरुजी की रहमत है कि मुझे गुरुजी की फ्रेगनेंस हमेशा आती है। और उस वक्त वो फ्रेगनेंस, और ख़ासकर जब मैं रात में लेटती थी और बिस्तर पे अपने और बस गुरुजी का नाम आंखें बंद करके गुरुजी का नाम जपती थी, इतना तेज़ आती थी वो खुशबू, इतनी तेज़ आती थी। एक दिन मैं बाहर खड़ी थी और मेरे जो मकान मालिक थे उनकी वाइफ से मैं खड़ी होकर बात कर रही थी, तो मेरी इतनी तेज़ खुशबू आ रही थी, तो मैंने उनको बोला भाभी आपको कोई खुशबू आ रही है? तो वो बोली नहीं मुझे तो नहीं आ रही है। तो मैंने कहा मुझे आ रही है। तो मैं समझ गई गुरुजी हैं, मेरे आसपास ही हैं गुरुजी। तो और एक दिन की बात है कि गुरुजी ने मेरे हस्बैंड को भी ब्लेस किया अपनी फ्रेगनेंस से, बट वो मानते नहीं हैं एक्चुअली, क्योंकि अ, मैं एक क्रीम लगाती थी हमेशा उस वक्त, तो वो क्रीम मैं रोज़ लगाती थी, बट उन्होंने कभी नहीं बोला कि इतनी तुम रोज़ वाली क्रीम लगा रही हो कि क्या, और वो रोज़ वाली क्रीम थी भी नहीं एक्चुअली। तो मैं ऐसी अपने ड्रेसिंग टेबल के सामने खड़ी थी और मैं क्रीम लगा रही थी, तो बोले कि तुम ये रोज़ वाली क्रीम कब से लगाने लगी हो? तो मैंने कहा रोज़ वाली क्रीम, ये क्रीम तो मैं रोज़ लगाती हूँ, हमेशा लगाती हूँ, डेली लगाती हूँ, तब तो तुम्हें नहीं लगता है। तो बोले कि नहीं आज तो खुशबू आ रही है, रोज़ वाली खुशबू आ रही है रोज़ की। तो मुझे लगा कि नहीं इनको गुरुजी ने ब्लेस किया है, बट ये मान नहीं रहे हैं। और गुरुजी तो कहते हैं ना कि अगर कोई एक बंदा भी, परिवार का एक बंदा भी मेरे सत्संग में आ जाता है या मुझसे जुड़ जाता है या मेरे बड़े मंदिर आ जाता है तो मैं पूरे घर को ब्लेस कर देता हूँ। तो गुरुजी ने उनको भी ब्लेस किया हुआ है, तो उसके लिए भी शुक्राना गुरुजी, शुक्राना। और मेरा जो एक बड़ा सत्संग है, तो बड़ा सत्संग इसलिए कहूँगी कि ये चीज़ मैंने सोची ही नहीं थी, जो चीज़ वो मेरे साथ हो रही है इस टाइम वो मैंने सोची ही नहीं थी एक्चुअली। मैंने तो मतलब कभी मेरा ध्यान ही नहीं गया। तो जैसे कि अ, मेरी लव मैरिज है, तो मेरे जो इन लॉज हैं वो मुझे बिल्कुल भी मेरे से बात ही नहीं करते थे, मेरे से बिल्कुल पसंद ही नहीं करते थे मेरे को। इनफैक्ट मेरा एक देवर मेरे से खाली बात करता था, बाकी मेरे सास ससुर, मेरी नंदे, कोई भी बात नहीं करता था। बल्कि मैं इसके शादी से पहले मेरा उनके घर में आना जाना था। उनकी दोनों सिस्टर से, मेरे हस्बैंड की दोनों सिस्टर से मेरी बहुत अच्छी बॉन्डिंग थी। एक प्लेट में खाना खाना, साथ में घूमना फिरना, एक स्कूटी पे तीनों जने बैठ के चलाते थे। कभी मैं चला रही हूँ, वो दोनों पीछे बैठी हैं, तो कभी एक जने कोई और चला रहा है तो मैं, हम दोनों पीछे बैठे, मतलब इस टाइप का था। मतलब बहुत अच्छी दोस्ती थी कि आलमबाग जाना है, अमीनाबाद जाना है, तो हर जगह मेरे साथ जाना है। उनकी इनफैक्ट उनकी मम्मी को भी कहीं जाना होता था ना, तो मुझे कॉल करके बुलाती थी, ममता आ जाएगी, चलना है, सामान लेना है, तो मैं आ भी जाती थी। तो बहुत अच्छा था, बहुत अच्छा था। बट और उन लोगों को पता भी था कि हम लोग शादी करेंगे, तो सब कुछ पता था, लेकिन उसके बावजूद पता नहीं क्यों मेरे को नहीं समझ में आया क्यों, लेकिन हाँ जो भी है, तो शादी के बाद तो मेरे से उन्होंने अपने बेटे को तो माफ़ कर दिया, बेटे से तो बातचीत आना जाना हो गया, बट मेरे से नहीं हुआ था। तो शादी के ये डेढ़ साल बाद अचानक से जिस दिन एक्चुअली मेरे हस्बैंड जो हैं वो हर बड़े मंगल को भंडारा करते हैं, तो भंडारा था, तो मेरे हस्बैंड का मुझे फ़ोन आया, बोलने लगे कि मम्मी ने तुमको बुलाया है भंडारे में। तो मैं बोली कि मुझे बुलाया है? तो बोली हाँ मम्मी बोली है कि ममता से बोल देना कि घर आ जाएगी। तो मैंने कहा अच्छा, मुझे बिलीव नहीं हुआ, मुझे लगा शायद इन्होंने कुछ बोला होगा घर जाके, क्योंकि अ, मैं सच बोलूँ कि अ, मैं अपने हस्बैंड को भड़काती नहीं हूँ, बट मुझे अंदर से कभी-कभी फील होता था कि आपने बेटे को मना माफ़ कर दिया तो मेरे से क्या गलती हुई, क्योंकि गलती तो अगर अगर आपकी नज़र में वो गलती है कि हम लोग ने शादी की, तो वो गलती हम दोनों ने की है, अकेले मैंने या अकेले उन्होंने नहीं की है। तो अगर आप मेरे से बात नहीं करते हो तो फिर आपने अपने बेटे को माफ़ कर दिया, आप उनको घर में बुलाते हो, आप उनके ऑफिस में अलग से खाना पीना भी भेज देते हो, इनफैक्ट वो घर से खाना वाना खा के जाते हैं उसके बावजूद भी, मतलब आप अपने बेटे पे इतना प्यार उड़ेलते हो। और मेरे से जो इतनी अच्छी बॉन्डिंग थी, इतना सब कुछ था, हर चीज़ बताना मेरे से, फिर अचानक से सिर्फ एक हम लोग ने शादी कर ली तो उस वजह से मैं आपकी दुश्मन हो गई। तो ये चीज़ मेरे को अंदर लगती थी, बहुत लगती थी। मैं अकेले बैठ के रोती भी थी इन सब चीज़ों को लेके। तो मैं कभी-कभी लड़ाई होती थी ना, तो मैं अपने हस्बैंड को बोल भी देती थी कि मतलब तुम्हारे घर वाले मुझे कुछ समझते नहीं हैं, तुम मुझे आज तक अपने घर में वो सम्मान, वो इज्जत नहीं दिला पाए। तो उन्होंने फर्स्ट टाइम मुझे भंडारे में बुलाया और बहुत अच्छे से बात बात भी की, मुझे खाना वाना भी पैक करके दिया कि लेती जाओ घर, शाम को खा लेना भंडारे का खाना। उसके बाद फिर जन्माष्टमी पड़ी, तो फिर उन्होंने मुझे जन्माष्टमी में भी बुलाया। मेरी छोटी ननद ने मुझे कॉल किया, मैसेज किया कि भाभी आप लोग घर पे आ जाइएगा। फिर जन्माष्टमी में भी मैं गई। उसके बाद गुरुजी ने कुछ ऐसा किया कि कहते हैं ना कि कुछ ना कुछ तो होता ही है, वो माध्यम बनता है आपकी लाइफ में आगे बढ़ने के लिए। तो माध्यम ये था कि मेरे हस्बैंड जो हैं वो बीमार हुए, उनके लीवर में इन्फेक्शन हुआ, उनको फीवर आने लगा, कपकपी लग के फीवर आता था, जिसका मैंने सत्संग पहले भी शेयर किया हुआ है। तो वो जब एडमिट हुए ना, तो मेरी सास का मेरे से अच्छा, बहुत अच्छा रिश्ता हो गया। हंसना बोलना, मेरे साथ हॉस्पिटल जाना, सारा दिन मेरे साथ हॉस्पिटल में बैठे रहना और मेरे को खाना ज़बरदस्ती खिलाना, मेरे लिए खाना बना के रखना। इनफैक्ट मैं घर पे अकेली तो तुम वहाँ अकेली रहोगी तो आओ यहीं पे तुम सोना। तो मतलब बहुत अच्छे से, बहुत अच्छे से उन्होंने मेरे साथ व्यवहार किया। तो ये बात कर, लेकिन मुझे ख़राब तो लगती थी शुरू से कि वो मुझसे बात नहीं करती हैं और लेकिन मैंने कभी Guruji से इस बारे में बोला नहीं था कि Guruji मेरे ससुराल वाले मुझे मानने लग जाएं या मुझे एक्सेप्ट कर लें, ऐसा मैंने Guruji से कभी भी नहीं बोला। शायद कभी एक दो बार बोला हो तो बोला हो, और कह के मैं भूल भी जाती हूँ तो, लेकिन शायद नहीं भी बोला हो, या बोला भी हो तो मुझे ठीक से याद नहीं है। लेकिन हाँ, मतलब मैंने कभी वैसे नहीं कहा कि बहुत जोर दे के Guruji से नहीं कहा या उस चीज़ के लिए अरदास नहीं लगाई। बट कहते हैं कि मुझे ऐसा है, मेरा एक्सपीरियंस तो यही है Guruji के लिए कि जो बात आप अपनी ज़ुबान से कहते हो तो Guruji उसको सुनते हैं, लेकिन शायद नहीं भी सुनते हैं या टाइम लगता है उस चीज़ को, लेकिन जो बात आपके मन में आती है और उस बात को Guruji ना बहुत जल्दी सुनते हैं, बहुत जल्दी। तो वो चीज़ आती थी मन में, रोती भी थी, तो शायद Guruji ने का ही ये चमत्कार है, शायद नहीं, सॉरी, ये Guruji का ही चमत्कार है कि उन लोगों के साथ रिलेशन मेरा, मैं ये नहीं कहूँगी बहुत अच्छा हो गया है, बहुत बढ़िया हो गया है, नहीं। और लेकिन हाँ, हंसना बोलना, बात करना, फ़ोन पे बात करना। आजकल मैंने कलश रखा हुआ है तो मैं नहीं जा रही हूँ उनके घर, वरना मैं रोज़ दोपहर में वो खुद ही मुझे फ़ोन करके बुला लेती थी कि ममता आ जाओ, घर आ जाओ, यहीं खाना खा लेना, दिन भर यहीं रहना, शाम को चली जाना। तो मैं रोज़ जाती थी, रोज़ अपने घर से वहाँ जाती थी, पास ही में रहती हैं मेरे घर से, कोई बहुत ज़्यादा दूर नहीं रहती हैं। तो मैं जाती थी, दिन भर वहीं रहती थी, खाना ना खाती थी, शाम को फिर चली आती थी। तो ऐसा रिलेशन मेरा हो गया है, तो उसके लिए भी शुक्राना Guruji, क्योंकि ये चीज़ मैंने शायद आपसे बोली होगी, मैं कह के भूल गई हूँ, क्योंकि इसके पहले भी मैंने एक चीज़ बोली थी आपसे और वो कह के मैं भूल गई थी और आपने वो चीज़ मेरी पूरी की थी Guruji. तो Guruji बस आपसे यही अरदास है कि और कोई अरदास मेरी पूरी हो या ना हो, लेकिन आपसे जुड़ने के बाद तो वैसे भी मन की इच्छाएं थी जो ना, वो लगभग लगभग ख़त्म ही हो चुकी हैं। अब किसी से कोई उम्मीद नहीं है सिर्फ आपके अलावा। और इसलिए नहीं कह रही हूँ कि मैं मैं चाहती हूँ कि मेरी अरदास पूरी हो, इसलिए नहीं कह रही हूँ गुरुजी, बट ये है और ये मैं मन से कह रही हूँ कि जब शुरू में जुड़ी थी तो वो मैं आपसे स्वार्थवश जुड़ी थी, मगर अब जो आपसे फील करती हूँ, आपसे जो कनेक्शन फील करती हूँ ना, वो प्योर फील करती हूँ। क्योंकि अब मन में ना वो इच्छा नहीं रह गई है कि गुरुजी मुझे ये चाहिए, गुरुजी मुझे वो चाहिए, गुरुजी मुझे ये मिल जाए, गुरुजी मुझे वो मिल जाए। नहीं, अब बस यही अरदास है गुरुजी कि मेरी जिह्वा पे हमेशा आपका नाम रहे, मैं आपके नाम का जप करूं, मैं आपके महामंत्र का जप करूं, मैं आपके बताए हुए रास्ते पर चलूं। और बहुत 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 मैं तो ये कहती हूँ कि मैं हर वक्त हर वक्त आपके आपके ही सिमरन में, आपके नाम के सिमरन में जप में डूबी रहूं। और कोशिश भी करती हूँ, ये भी कोशिश करती हूँ कि मैं किसी के बारे में मत बोलूँ, किसी के बारे में बात नहीं करूँ। और उसके लिए मैं माफ़ी भी मांगती हूँ अगर मैंने किसी अनजाने अनजाने में किसी के लिए बोल भी दिया हो तो, क्योंकि जब हम लोग बहने बहने बात करते हैं तो हो जाता है, बातों बातों में बातें निकल ही आती हैं। तो कोशिश मैं करती हूँ, पूरी कोशिश करती हूँ, लेकिन नहीं हो पाता है। कभी कभी कंट्रोल भी करती हूँ, बहुत कंट्रोल भी कर लेती हूँ अपने आप को कि कोई चीज़ ना बोलूँ, किसी को कुछ भी मत बोलूँ, मगर एक्चुअली मुँह फट बहुत हूँ तो वो हो जाता है। तो उसके लिए गुरुजी सॉरी, लेकिन मैं कंट्रोल कर रही हूँ, बहुत ज़्यादा कंट्रोल कर रही हूँ। और अब तो मैं ये भी नहीं कहती कि आप मेरे हस्बैंड की शराब छुड़वा दो, आप मेरे हस्बैंड को सुधार दो, अब तो मैं ये भी नहीं बोलती। वो मेरे कम आपके ज़्यादा हैं और आपको जो सही लगे आप वो करो, वरना मैं तो ऐसे भी खुश हूँ अब गुरुजी, क्योंकि जिसके पास आप हो उसको किसी और की ज़रूरत ही नहीं है। तो मैं ऐसे भी खुश हूँ, तो उसके लिए भी शुक्राना गुरुजी, शुक्राना आपका हर पल का शुक्राना, आपका लख लख शुक्राना, आपका अनंतम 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 शुक्राना। और नारंग अंकल आपको भी शुक्राना, जो आप इतनी अच्छी सेवा कर रहे हैं, जो हम सबका जो सत्संग है वो शेयर कर रहे हैं अपने चैनल पे। और अनन्या मैम आपका भी शुक्राना, जो आप जो है हमारा जो सत्संग है वो नारंग अंकल के चैनल में पे शेयर करती हैं अपलोड करने के लिए, तो उसके लिए भी शुक्राना। Thank you, thank you, thank you Guruji, thank you so much.